साथियों, आप सभी को नमस्कार। हम chemistry पढ़ रहे थे, उसी को कंटिन्यू करेंगे। chemistry में जो आज हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं उसका नाम होगा अम्ल क्षार लवण यानी acid base साल्ट। तो इस टॉपिक के हम सभी एस्पेक्ट को कवर करेंगे। यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाता है। सभी क्लासेज हमारी आपको यूट्यूब चैनल पर मिल जाती हैं, लेकिन इन सब का pdf हमारे संकल्प बैच के पेड ग्रुप में प्रोवाइड कराया जाता है, जिसकी फीस केवल 499 है। संकल्प बैच ये 70 bpsc के लिए डेडिकेटेड बैच है, जिसमें हम लोग प्रीलिम्स मेंस दोनों की ही प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो जो बच्चे 70 bpsc की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो अपनी प्रिपरेशन को और बेहतर बनाने के लिए यहाँ से जुड़ सकते हैं। चलिए बिना देर किए हुए अपनी क्लास को हम शुरू करते हैं। अम्ल क्षार लवण को एक तो साधारण भाषा में आप समझ लीजिए कि अम्ल कौन से होंगे, क्षार कौन से होते हैं और लवण क्या होते हैं। तो अम्ल वैसे होते हैं जिनका स्वाद कैसा होता है, खट्टा होता है। जो हमें खाने में खट्टे लगेंगे वो क्या होंगे, अम्ल होंगे। क्षारक क्या होता है यानी base क्या होता है, जो चीज़ें हमको खाने में कैसी लगे, कड़वी लगे, वो सभी क्षारक होंगे। और लवण क्या होते हैं, लवण को क्या कहते हैं, साल्ट कहते हैं, यानी ना तो वो अम्लीय होगा ना क्षारीय होगा, बल्कि वो कैसा होगा, नमकीन होगा। तो अगर नमकीन स्वाद है तो वो साल्ट होगा, लवण होगा, राइट। नमकीन है तो लवण यानी साल्ट होगा। अगर कड़वा है स्वाद तो वो क्षारक होगा, अगर खट्टा है तो वो अम्लीय होगा। जैसे दही, नींबू का रस, संतरे का रस, सिरके का स्वाद, ये सभी क्या होता है, खट्टा होता है। क्यों खट्टा होता है? क्योंकि इनमें अम्ल होते हैं, acid होते हैं। ऐसे पदार्थों की रासायनिक प्रकृति कैसी होती है, अम्लीय होती है। acid शब्द की अगर हम उत्पत्ति की बात करें तो ये लैटिन शब्द एसियर से बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है खट्टा, राइट, जिसका अर्थ होता है खट्टा। सामान्यतः ऐसे पदार्थ जिनका स्वाद कड़वा होता है और जो स्पर्श करने पर साबुन जैसा लगता है, मुलायम होता है, चिकना चिकना लगेगा, वो सभी क्या होते हैं, वो सभी base होते हैं, राइट। वो सभी क्या होते हैं, base होते हैं, क्षारक होते हैं। जो क्षारक होते हैं, जो base होते हैं, ये सभी जल में घुलनशील नहीं होते हैं। सभी क्षारक जो हैं वो जल में घुलनशील नहीं होते हैं। ये स्टेटमेंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, घुलनशील नहीं होते हैं। जल में घुलनशील क्षारक को ही क्या कहते हैं, क्षार कहते हैं। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट कि क्षार क्या होंगे, क्षार ऐसे क्षारक होते हैं, क्षार ऐसे क्षारक होते हैं जो जल में घुलनशील होते हैं, जो जल में क्या होते हैं, जल में घुलनशील होते हैं, जल में घुलनशील होते हैं। ये स्टेटमेंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न बन सकता है। तो क्षार क्या होंगे, क्षार ऐसे क्षारक होंगे जो जल में क्या होंगे, घुलनशील होते हैं। सभी क्षारक एक्चुअली में घुलनशील जल में नहीं होते हैं, लेकिन जो जल में क्षारक घुल जाते हैं वही क्या कहलाते हैं, क्षार कहलाते हैं। यानी एक बड़ा गोला होगा क्षारक का और दूसरा गोला होगा क्षार का, और इस छोटे गोले में वे क्षारक होंगे जो जल में घुलनशील होंगे। तो सभी क्षार क्षारक होंगे, परंतु सभी क्षारक क्षार नहीं होंगे, ये चीज आपको याद रखना है। अब हम अम्ल, क्षारक और लवण के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग ले ली है कि अम्ल, क्षारक, लवण होते क्या हैं। तो जो पदार्थ स्वाद में हमको खट्टे लगते हैं वे अम्ल होते हैं, जो स्वाद में कड़वे लगेंगे वो कैसे होंगे, क्षारक होंगे, और जिनका स्वाद नमकीन होगा वो सभी लवणीय होंगे, राइट। तो अब हम अम्ल के बारे में डिटेल में जानेंगे। सबसे पहले इनके गुणों को देख लेते हैं। कोई पदार्थ अगर अम्ल होगा तो उसके क्या गुण होंगे। तो सबसे पहले तो वो पदार्थ कैसा होगा? स्वाद में खट्टा होगा। नीले लिटमस पेपर को लाल कर देता है, मिथाइल ऑरेंज को भी ये लाल कर देता है। ये इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है आपके एग्जाम में आने लायक और इसमें कंफ्यूजन भी होती है, तो याद रखिएगा। नीला लिटमस पेपर और मिथाइल ऑरेंज में अगर आप अम्ल को मिला देंगे, नीला लिटमस और मिथाइल ऑरेंज कैसा हो जाएगा? लाल हो जाएगा। acid क्या होते हैं? ये विद्युत के सुचालक होते हैं, यानी इनमें इलेक्ट्रिसिटी क्या हो सकती है? प्रवाहित हो सकती है, तो याद रखिएगा विद्युत के सुचालक होते हैं। अम्ल किसी धातु से क्रिया करके हाइड्रोजन गैस निकालती है। It's very important statement. ये सभी स्टेटमेंट आपके एग्जाम में आने लायक हैं, आपसे एग्जामिनर दे देगा निम्नलिखित में से अम्लीय पदार्थों के गुण होते हैं और एक दो तीन चार स्टेटमेंट, तो ऐसे में आपको ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। धातु से क्रिया करके अम्ल क्या रिलीज करते हैं? तो हाइड्रोजन गैस रिलीज करते हैं। हमने यहाँ पर आपको एक रिएक्शन भी करके दिखा दी है कि जेडएन धातु है, जिंक एक धातु है जिसमें सान सल्फ्यूरिक अम्ल यानी H two S O four हमने मिलाया, तो हम आगे देख रहे हैं कि इसमें क्या है, हाइड्रोजन गैस निकल रही है, हाइड्रोजन गैस रिलीज हो रही है, राइट। तो ये स्टेटमेंट आपको याद रखना है कि धातु से क्रिया करके अम्ल हाइड्रोजन गैस निकाल देते हैं। अच्छा, अगर कोई पदार्थ अम्लीय है तो उसका पीएच मान कैसा होगा? उसका पीएच मान सात से कम होता है। तो पीएच मान हम सात को उदासीन के रूप में देखते हैं और इस सात से नीचे अगर पीएच मान होता है तो वे पदार्थ अम्लीय होते हैं और सात से ऊपर जिनका पीएच मान होता है वे पदार्थ कैसे होते हैं? वे पदार्थ कैसे होते हैं? वे पदार्थ क्षारक होते हैं, क्षार होते हैं, राइट। तो क्षारीय पदार्थ का पीएच मान सात से अधिक होगा और अम्लीय पदार्थ का पीएच मान सात से कम होगा। अभी हम आगे और भी इसके बारे में डिटेल में देखेंगे पीएच के बारे में। तो इतनी चीजें हमने देख ली हैं। अच्छा, एक चीज यहाँ पर और देखना है कि सभी acid के लिए जो आम तत्व होता है वो हाइड्रोजन होता है, यानी acid में आप सामान्यतः देखेंगे उसमें हाइड्रोजन होता है, हाइड्रोजन तत्व जो है acid में सामान्यतः आपको मिलेगा। आर्हेनियस नामक विद्वान ने बताया था कि अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो जल में घुलकर H plus ion प्रदान करते हैं। It's very important statement और सिक्सटी एट्थ bpsc में ये स्टेटमेंट आया था। तो याद रखिएगा कि अम्ल ऐसे पदार्थ होते हैं किसके अनुसार, आर्हेनियस नामक एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने क्या बताया था कि अम्ल ऐसे पदार्थ होंगे जो जल में घुलकर क्या देंगे, H plus ion प्रदान करते हैं। एक स्टेटमेंट हमने नीचे दिखा दी है रिएक्शन करके कि जैसे HCl क्या है, आपका अम्ल है, हाइड्रो हाइड्रोक्लोरिक acid, राइट। और इसमें हमने क्या मिला दिया, इसमें जल मिला दिया और जल मिलाने पर हम देख रहे हैं कि यहाँ पर आपको H, H plus ion मिल रहा है। तो सामान्यतः अम्ल ऐसे पदार्थ होते हैं जिनमें अगर आप जल मिलाएंगे तो वो H plus ion आपको प्रदान करेंगे, राइट, H plus ion आपको प्रदान करेंगे। प्रबल अम्ल के विलयन में ज्यादातर आयन होते हैं, ज्यादातर आयन होते हैं प्रबल अम्ल के विलयन में। तो इतनी बातें तो आपको याद रखनी है कि अम्ल खट्टे होंगे, नीले लिटमस पेपर मिथाइल ऑरेंज को अम्ल लाल कर देंगे, विद्युत के सुचालक होते हैं, धातुओं से क्रिया करके हाइड्रोजन गैस रिलीज करते हैं, पीएच मान सात से कम होता है। सभी acid के लिए जो सामान्यतः अम्ल में तत्व होता है वो हाइड्रोजन होता है। अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो जल में घुलकर H plus ion प्रदान करते हैं, आर्हेनियस नामक साइंटिस्ट का ये मानना था और हमने एक रिएक्शन भी करके दिखा दिया है कि कैसे हाइड्रोक्लोरिक acid में जल मिलाने पर ये H plus ion provide कर रहा है, राइट।
अम्ल दो प्रकार के होते हैं। अब हम टाइप्स ऑफ acid के देख लेते हैं। एक होता है हाइड्रॉक्सी अम्ल और दूसरा होता है ऑक्सी अम्ल। हाइड्रॉक्सी acid क्या होगा? वैसे अम्ल जिसमें सिर्फ हाइड्रोजन हो, हाइड्रोक्सी acid कहलाता है। तो ये चीज आपको याद रखना है कि वैसे अम्ल जिनमें सिर्फ हाइड्रोजन, हाइड्रोजन हो तो उसको हम हाइड्रोक्सी acid कहेंगे, और ऐसे अम्ल जिसमें हाइड्रोजन के साथ साथ ऑक्सीजन भी उपस्थित हो तो उसको हम क्या कहेंगे? ऑक्सी acid कहेंगे। तो ऑक्सी से ऑक्सीजन हो गया, इसको याद करने का अच्छा तरीका है, और हाइड्रोक्सी से क्या हो जाएगा? हाइड्रोजन हो जाएगा। तो वे पदार्थ जिसमें सिर्फ हाइड्रोजन होंगे तो हाइड्रोक्सी कहलाएंगे, और वे पदार्थ जिनमें हाइड्रोजन के साथ साथ, यानी हाइड्रोजन तो सामान्यतः acid में होगा ही। स्टेटमेंट हो सकता है कि ऐसे अम्ल जिसमें केवल ऑक्सीजन हो वो ऑक्सी acid कहलाएंगे, और ऐसे अम्ल जिनमें केवल हाइड्रोजन हो वो हाइड्रोक्सी acid कहलाएंगे। तो वहां पर दूसरा स्टेटमेंट तो सही हो जाएगा कि वैसे अम्ल जिसमें सिर्फ हाइड्रोजन हो वो हाइड्रोक्सी acid होंगे, लेकिन पहला स्टेटमेंट गलत होगा जहां पर लिखा होगा कि वैसे अम्ल जिसमें सिर्फ ऑक्सीजन हो वो ऑक्सी acid कहलाएंगे, तो वो स्टेटमेंट गलत होगा क्योंकि ऑक्सीजन तो होगा लेकिन उसके साथ हाइड्रोजन भी प्रेजेंट होगा अगर वो acid है तो। तो वैसे अम्ल जिसमें हाइड्रोजन के साथ साथ ऑक्सीजन प्रेजेंट होगा तो वो ऑक्सी acid कहलाएगा। जैसे कुछ एग्जांपल हैं, H two S O four, यहाँ हाइड्रोजन भी है, एस ओ फोर में आप देख रहे हैं ऑक्सीजन भी है, एच एन ओ थ्री हो गया, C S three C double O H हो गया, तो ये सभी ऑक्सी acid के एग्जाम्पल हैं। वहीं ऊपर हाइड्रोक्सी acid के हमने भी एग्जाम्पल लिखे थे, जैसे एच सी एल, यहाँ पर आप देख रहे हैं ऑक्सीजन प्रेजेंट नहीं है, वहीं एच एफ यानी हाइड्रोजन जो फ्लोराइड होता है, तो यहाँ पर हाइड्रोजन तो है, तो केवल अगर हाइड्रोजन होगा acid में तो हाइड्रोक्सी acid, हाइड्रोजन के साथ साथ ऑक्सीजन होगा तो ऑक्सी acid कहलाएगा, राइट। यदि किसी गैस में ऑक्सीजन 50% से अधिक है तो वह गैस अम्लीय हो जाती है। It's very important fact. यानी अगर कोई गैस है और गैस में अगर ऑक्सीजन की मात्रा 50% से अधिक होगी तो वो गैस कैसी हो जाएगी? वो गैस अम्लीय हो जाएगी। ये बात आपको याद रखनी है। कार्बन मोनोऑक्साइड उदासीन होती है क्योंकि इसमें ऑक्सीजन 50% से अधिक नहीं होता है। ये स्टेटमेंट क्यों इंपॉर्टेंट है? अब कथन कारण में इस तरीके के स्टेटमेंट बना सकता है, कथन दे देगा कि यदि किसी गैस में ऑक्सीजन 50% से अधिक है तो वह गैस अम्लीय होगी। कारण में दे देगा कि कार्बन मोनोऑक्साइड गैस उदासीन गैस होती है क्योंकि इसमें ऑक्सीजन 50% से अधिक नहीं होगा। तो दोनों ही क्या हो जाएंगे, कथन कारण सही हो जाएंगे, एक दूसरे की व्याख्या भी कर रहे होंगे क्योंकि कोई गैस अम्लीय है या नहीं है ये किस पर डिपेंड यहाँ पर कर रही है, ऑक्सीजन की मात्रा पर डिपेंड कर रही है कि अगर किसी गैस में ऑक्सीजन 50% से अधिक है तो वो कैसी हो जाएगी, गैस अम्लीय हो जाएगी। कार्बन मोनोऑक्साइड गैस उदासीन गैस होती है, कार्बन मोनो मोनोऑक्साइड गैस उदासीन गैस होती है क्योंकि इसमें ऑक्सीजन की जो मात्रा है वो 50% से अधिक नहीं होती है, राइट। लुइस एक साइंटिस्ट थे, तो लुइस नामक साइंटिस्ट ने आधुनिक अवधारणा दिया और लुइस वैज्ञानिक के अनुसार अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करते हैं। अभी हमने ऊपर आर्हेनियस साइंटिस्ट के बारे में देखा था, आर्हेनियस ने क्या बताया था कि अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो H plus ion प्रदान करते हैं। वहीं लुइस नामक विद्वान क्या कह रहे हैं कि अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करते हैं।
और एक साइंटिस्ट और थे जिनका नाम है ब्रोस्टेड और लॉरी। तो ब्रोस्टेड लॉरी ने क्या बताया था कि अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो प्रोटॉन को प्रदान करते हैं। तो ये तीनों ही स्टेटमेंट आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, ये आपके एग्जाम में सुमेलित करने के लिए पूछा जा सकता है। एक तरफ वैज्ञानिकों के नाम, दूसरी तरफ अम्ल की प्रकृति, और अम्लों की प्रकृति में ये सभी स्टेटमेंट दिए होंगे और आगे दिया होगा वैज्ञानिकों के नाम। अब आपको सुमेलित करना होगा कि किस साइंटिस्ट के अनुसार अम्ल जो है, अम्ल की प्रकृति क्या होगी। तो आर्हेनियस साइंटिस्ट के अनुसार अम्ल क्या बताए थे कि एच प्लस आयन प्रदान करते हैं। लुइस नामक साइंटिस्ट ने क्या बताया कि अम्ल वे पदार्थ होंगे जो इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करेंगे। और ब्रोस्टेड लॉरी नामक वैज्ञानिकों ने क्या बताया कि अम्ल वे पदार्थ होंगे जो प्रोटॉन को प्रदान करते हैं, राइट। तो इतनी बातें आपको याद रखनी है। नीचे एक रिएक्शन दिया गया है two H C L plus N A two C O three. उसके बाद अब ये जो रिएक्शन होगा ये क्या है, ये अभिकारक है, राइट, ये अभिकारक है और आगे उत्पाद जो बन रहा है, जो प्रोडक्ट बन रहा है इस रिएक्शन के बाद में, तो two N A C L plus C O two gas यहाँ पर रिलीज हो रही है। तो इस रिएक्शन में हम ये बताना चाह रहे हैं कि जब हम धावन सोडे की थोड़ी सी मात्रा लेते हैं, धावन सोडा क्या है, ये N O two C O three है, सोडियम कार्बोनेट है। तो सोडियम कार्बोनेट में जब आप हाइड्रोक्लोरिक acid मिलाएंगे, एच सी एल आप मिलाएंगे, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं सी ओ टू गैस क्या हो रही है, रिलीज हो रही है बुदबुदाहट के साथ। तो इस तरीके का रिएक्शन आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि जब आप सोडियम कार्बोनेट में एच सी एल यानी हाइड्रोक्लोरिक acid मिलाते हैं तो क्या रिलीज होता है, तो क्या रिलीज होता है, तो सी ओ टू गैस रिलीज होती है। तो जब हम धावन सोडे की थोड़ी सी मात्रा लेते हैं और इसमें तनु एच सी एल मिलाते हैं तो सी ओ टू गैस तेज बुदबुदाहट के साथ निकलती है। ये आपको याद रखना है, ये स्टेटमेंट, ये रिएक्शन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, राइट। हमारी जो क्लासेज हैं वो N C E R T based classes हैं और ये सभी स्टेटमेंट आपकी सत्तर bpsc प्रीलिम्स एग्जाम में पूछी जा सकती हैं, जिस हिसाब से अब आपका एग्जाम पैटर्न चेंज हुआ है और ऐसे क्वेश्चन पूछे भी गए हैं। अब प्रबल acid और दुर्बल acid के हमने कुछ यहाँ पर एग्जाम्पल लिख दिए हैं। ये भी प्रश्न पूछा जाता है, स्टेटमेंट होता है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रबल acid है, तो तीन स्टेटमेंट प्रबल acid के दे देंगे और एक स्टेटमेंट दुर्बल acid या कोई अन्य दे दिया जाएगा और वहाँ आपको छांटना होता है कि कौन सा प्रबल acid नहीं है। तो प्रबल acid के एग्जाम्पल कौन से होंगे, तो एच सी एल होगा, एच टू एस ओ फोर होगा, एच एन ओ थ्री होगा यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होगा, एच टू एस ओ फोर यानी सल्फ्यूरिक acid और एच एन ओ थ्री यानी नाइट्रिक acid. ये सभी प्रबल acid के एग्जाम्पल हैं, H C L, H two S O four और H N O three. H C L आप जानते हैं ये आपके आमाशय में उपस्थित होता है। आमाशय में उपस्थित होने के कारण ही जब आप खाना खाते हैं, ग्रीवा से होकर जब आपका खाना आमाशय में पहुंचता है तो ये एच सी एल ही क्या करता है, आपके खाने को गलाने का कार्य करता है, आपके खाने को गलाने का काम करता है और आपके खाने में जो भी जीवाणु वगैरह होते हैं उनको भी ये एच सी एल नष्ट कर देता है। एच टू एस ओ फोर जो आप बैटरी देखते हैं, बैटरी में जो तेजाब भरा होता है बेसिकली वो एच टू एस ओ फोर ही होता है, सांद्र सल्फ्यूरिक acid होता है। एच ओ थ्री का उपयोग हम केमिकल इंडस्ट्री में व्यापक रूप से करते हैं, रासायनिक उद्योग में हम एच ओ थ्री का यूज करते हैं। इसके अलावा औषधियाँ और उर्वरक को बनाने में भी हम एच ओ थ्री का यूज करते हैं। फिलहाल आपको याद रखना है कि H C L, H two S O four, H O three ये तीनों ही प्रबल acid के एग्जाम्पल हैं, प्रबल acid के एग्जाम्पल हैं।
दुर्बल acid होते हैं, दुर्बल acid में आप साइट्रिक acid, फॉर्मिक acid और एसिटिक acid ये सभी देखते हैं। साइट्रिक acid जो नींबू और संतरे में आपको मिलेगा, संतरे में। फॉर्मिक acid ये आपको चींटी और बिच्छू के डंक में आपको मिलेगा। एसिटिक acid सिरके में आपको मिलता है। कुछ अन्य दुर्बल acid भी हैं जिनको हम लोग यहाँ देख लेते हैं। नीचे एक पूरी लिस्ट हमने बना दी है ताकि चीज़ें आपको पता हो। यहाँ से क्वेश्चन सुमेलित करने के लिए आता है, ज़्यादातर क्वेश्चन आपके एग्जाम में सुमेलित करने के लिए आएगा। इसके अलावा डायरेक्ट स्टेटमेंट के रूप में भी क्वेश्चन पूछा जाता है। पूछ लिया जाएगा कि सिरके में कौन सा अम्ल होता है और चार आपको डिफरेंट ऑप्शन दिए जाएंगे, तब वहां पर आपको बताना होगा कि सिरके में एसिटिक acid होता है। उसी तरीके से नींबू संतरे में सिट्रिक acid होता है, अंगूर और इमली में टार्टरिक acid मिलेगा, पालक और टमाटर में ऑक्जेलिक acid होता है, चींटी और जो बिच्छू का डंक होता है उसमें मेथिनोइक या फॉर्मिक acid होता है, दुर्गंध युक्त जो मक्खन होता है उसमें ब्यूटरिक acid होता है। ये आपके एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। हींग में फेरुलिक अम्ल होता है, फेरुलिक acid होता है हींग में। आंवला में होता है एल एस्कॉर्बिक acid, जिसको हम लाम्बिक अम्ल भी कहते हैं। एस्कॉर्बिक acid एक्चुअली ये विटामिन सी का, विटामिन सी का केमिकल नेम है, विटामिन सी का जो रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक acid ही है। तभी तो हम लोग विटामिन सी अगर देखते हैं स्रोतों में तो आंवला एक मुख्य स्रोत होता है विटामिन सी का, राइट। तो आंवले में जो अम्ल होता है वो होता है एल एस्कॉर्बिक acid, जिसको हम लोग कहते हैं लाम्बिक अम्ल। फलों के रस में मौलिक अम्ल होता है। तो ये आपको पूरी लिस्ट याद रखनी है। यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में लगातार आता है। अगर आप लोग पीवाईक्यू सॉल्व करेंगे तो आपको ये क्वेश्चन मल्टीपल मिलेंगे। प्रबल acid हो गया, दुर्बल acid हो गया है। अब आगे देखते हैं एक्वारेजिया एक होता है। एक्वारेजिया को क्या कहते हैं? इसको कहते हैं अम्लो, अम्लों का राजा, अम्ल राजा, राइट, अम्ल राजा। अम्ल राजा क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें सांद्र HCl और HNO3। अगर हम प्रबल अम्लों को यहाँ जो देखा था HCl, H2SO4, HNO3, अगर इनमें आप क्रम लगाओगे तो सबसे प्रबल अम्ल होता है HCl, उसके बाद HNO3, फिर होता है H2SO4। जब आप HCl और HNO3 को तीन अनुपात एक के अनुपात में मिलाएंगे तो क्या बनेगा? एक्वारेजिया अम्लों का राजा बनता है। और ये इतना प्रबल हो जाता है कि सोने जैसी धातु को भी ये क्या कर देता है, घोल देता है। तो याद रखिएगा एक्वारेजिया को ही अम्ल राजा कहते हैं, जिसमें HCl और HNO3 का तीन अनुपात एक के अनुपात में ये मिला हुआ मिश्रण होता है। सोने को ये घोल सकता है, यानी सोने में अगर आप इस अम्ल राजा यानी एक्वारेजिया को डाल देंगे तो सोना जो है वो गल जाएगा, घुल जाएगा। सांद्र HCl को म्यूरेटिक acid भी कहते हैं, ये भी आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो HCl को क्या कहते हैं? म्यूरेटिक acid कहते हैं। एक्वारेजिया और अम्ल राजा कब बनेगा? जब HCl और HNO3 को तीन अनुपात एक के अनुपात में आप मिला देंगे, राइट। तो ये बातें आपको याद रखनी है। यहाँ से मल्टीपल बार क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। अम्ल धातु ऑक्साइडों से अपक्रिया कर लवण और जल प्रदान करता है। स्टेटमेंट इंपॉर्टेंट है, ये दोनों स्टेटमेंट जो नीचे दिए गए हैं। एक तो अम्ल अगर धातु ऑक्साइडों से रिएक्शन करेगा तो वो लवण यानी सॉल्ट और जल H2O release करता है।
वहीं दूसरी तरफ अम्ल अगर धातु कार्बोनेट और धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट से अपक्रिया करेगा तो वो CO2 प्रदान करेगा। तो दो स्टेटमेंट हमने यहाँ पर देखी कि अम्ल अगर धातु ऑक्साइडों से अपक्रिया करेगा तो लवण जल प्रदान करेगा, वही अम्ल अगर धातु कार्बोनेट या धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट से अपक्रिया करेगा तो वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रदान करेगा, राइट। अब हम base के बारे में देख लेते हैं। base को अगर आप छुएंगे तो वो मुलायम होंगे, चिकने होते हैं, स्वाद में कड़वे होते हैं, जैसा हमने पहले भी बताया है। ये लाल लिटमस पेपर को नीला कर देते हैं। अम्ल क्या कर देते हैं? अम्ल नीले लिटमस को लाल करते हैं, वहीं जो base होते हैं वो लाल लिटमस को नीला कर देते हैं। विद्युत के ये भी सुचालक होते हैं अम्लों की भांति। जब जल से क्रिया करते हैं base तो यह हाइड्रोजन गैस प्रदान करते हैं। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट कि जल से क्रिया करने के बाद जो base होते हैं वो कौन सी गैस को रिलीज करते हैं, कौन सी गैस को प्रदान करते हैं, तो hydrogen gas, right, hydrogen gas. इनका पीएच मान सात से अधिक होता है, अम्लों का पीएच मान सात से कम होता है और जो base होते हैं उनका पीएच मान सात से अधिक होता है। कुछ एग्जाम्पल हैं base के, जैसे सी ए ओ एच का होल ट्वाइस यानी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और सोडियम हाइड्रोक्साइड। जल में घुलनशील जो base होते हैं उनको हम क्षार कहते हैं। ये इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, हमने ऊपर भी बताया था कि सभी भस्म क्षार हो सकते हैं लेकिन सभी क्षार भस्म नहीं होंगे। भस्म यानी base एक बड़ा गोला होता है और इस गोले के अंदर होंगे क्षार। जो भस्म जल में घुलनशील होंगे, जो भस्म जल में घुल जाएंगे, जल में घुलनशील होगा, वही भस्म क्या कहलाएंगे? क्षार कहलाएंगे। तो भस्म तो सभी क्षार हो सकते हैं लेकिन सभी क्षार भस्म नहीं होंगे, क्योंकि ऐसे भी भस्म होते हैं जो जल में घुलनशील नहीं होते हैं। तो जो जल में घुलनशील होंगे वही क्षार होंगे। तो ये स्टेटमेंट आपको याद रखना है कि सभी क्षार भस्म होंगे, सभी क्षार भस्म होते हैं, किंतु सभी भस्म क्षार नहीं होते, किंतु सभी भस्म क्षार नहीं होते, राइट। अब हम नीचे अम्लों की प्रबलता का क्रम देख लेते हैं। वैसे हमने पीछे भी इस चीज़ के बारे में डिस्कस किया है, केवल आपको ये क्रम याद रखना है जो आपके एग्जाम में आने लायक होता है। H C L, H N O three, H two S O four, ये आपको बेसिक क्रम याद रखना है। ये प्रबल अम्ल के एग्जाम्पल हैं, प्रबल अम्ल के एग्जाम्पल हैं। तो सबसे प्रबल अम्ल अगर आप इस क्रम में देखेंगे तो एच सी एल होता है, उसके बाद H N O three, then H two S O four. उसके पहले भी आपको ये क्रम दिया गया है, चाहे तो आप इसको देख सकते हैं, लेकिन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्रम इंपॉर्टेंट है, एच सी एल, उसके बाद H N O three, then H two S O four. नीचे एक स्टेटमेंट दिया गया है जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, जैसे कार्बन की उपस्थिति से अम्लों की प्रबलता घट जाती है, अर्थात यह अम्लीयता पर नकारात्मक प्रभाव डालती है। यानी किसी अम्ल में अगर आप, किसी अम्ल में अगर आप कार्बन, कार्बन को अगर आप मिलाएंगे तो उस अम्ल की जो प्रबलता है, उस अम्ल की जो प्रबलता है वो क्या होगी, वो कम होगी। अर्थात जो कार्बन होता है वो अम्ल पर क्या करता है, जो अम्ल की अम्लीयता होती है उस पर नकारात्मक प्रभाव डालता है। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट कि अम्लीयता पर नकारात्मक प्रभाव डालने वाला कौन सा तत्व होता है, वो क्या होता है, कार्बन होता है।
सामने कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट दिए गए हैं, जैसे CO2 और NO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड गैस और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस, ये अम्लीय ऑक्साइड के एग्जाम्पल हैं। तेजाब के बारे में हमने बताया ही था कि जो H2SO4 होता है, सान सल्फ्यूरिक acid होता है, वही बेसिकली जो बैटरियों में तेजाब डाला जाता है वो यही acid होता है H2SO4। क्षार की प्रबलता का क्रम देख लीजिए तो क्षारों की प्रबलता का क्रम है KOH, ये प्रबल क्षार होता है। उसके बाद NaOH का क्रम आता है, then CaOH का whole twice, then MgOH का whole twice, NH3, then NH3OH। अगर इनके हम केमिकल नेम बताएं तो KOH यानी पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, ये सबसे प्रबल क्षार होता है। उसके बाद सोडियम हाइड्रोक्साइड दूसरे नंबर पर आएगा क्षारों के क्रमता क्रम में, प्रबल क्षारों के क्रम में। तो potassium hydroxide, then NaOH sodium hydroxide, calcium hydroxide, magnesium hydroxide, ammonia और अमोनियम हाइड्रोक्साइड, ये क्षारों की प्रबलता का क्रम है, याद रखिएगा, आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। ये आपको जरूर याद रखना है। KOH यानी पोटेशियम हाइड्रोक्साइड सोडियम हाइड्रोक्साइड से अधिक प्रबल क्षार होता है। प्रबल क्षार अधिक मात्रा में OH आयन उत्पन्न करते हैं, जैसे हमने अम्लों में देखा था, जो अम्ल होते हैं वो H plus ion उत्पन्न करते हैं। आर्हेनियस साइंटिस्ट के अनुसार ये बताया गया था कि अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो H plus ion प्रदान करते हैं, वहीं जो प्रबल क्षार होते हैं वो OH आयन उत्पन्न करते हैं। इस चीज को आप याद रखना। Sodium hydroxide, potassium hydroxide, calcium hydroxide, ये सभी प्रबल क्षार के एग्जाम्पल है, जिसमें पोटेशियम हाइड्रोक्साइड सोडियम हाइड्रोक्साइड से अधिक प्रबल क्षार होता है। प्रबल क्षार क्या उत्पन्न करते हैं तो ये OH आयन उत्पन्न करते हैं। दुर्बल क्षार ये कम OH आयन उत्पन्न करते हैं। जो प्रबल क्षार होते हैं वो अधिक मात्रा में OH आयन उत्पन्न करेंगे और जो दुर्बल क्षार होगा वो कम मात्रा में OH आयन उत्पन्न करते हैं। जलीय विलयन में आंशिक रूप से आयनित होते हैं दुर्बल क्षार। क्षार में पानी को मिलाना एक ऊष्माक्षेपी यानी एक्सोथर्मिक प्रोसेस है। इसके बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं। ऊष्माक्षेपी प्रक्रिया ऐसी होती है, ऐसा केमिकल रिएक्शन होता है जिसमें हीट जिसमें हीट जनरेट होती है। जैसे किसी चीज को आप जलाएंगे, उसका दहन करेंगे, तब आप जानते हैं उससे हीट जनरेट होती है, तो वो एक्सोथर्मिक प्रोसेस का एग्जाम्पल होता है। और भी हमने कई सारे एग्जाम्पल दिए थे। जब आप क्षार में पानी मिलाएंगे, और ये भी एग्जाम्पल हमने आपको दिया था CaOH का होल ट्वाइस, जहाँ पर जो चूना होता है, जो बिना बुझा हुआ चूना होता है, उसमें अगर आप H2O मिलाते हैं तो वहाँ पर हीट जनरेट होती है। वो कैसी केमिकल रिएक्शन होती है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन का एग्जांपल हमने वहां पर बताया था। तो क्षार में अगर आप पानी मिलाएंगे तो वो कैसी रिएक्शन होगी, वो एक्सोथर्मिक रिएक्शन होगा, वो एक्सोथर्मिक प्रोसेस होगा, राइट। क्षार को छूने से साबुन के जैसा महसूस होता है, चिकना होता है और मुलायम होता है। इतनी बातें आपको याद रखनी है। अच्छा, ऊपर हमने एक एग्जाम्पल क्षार का दिया था मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग पेट की अम्लीयता को दूर करने में किया जाता है। अगर acid आपके पेट में बन गई है, गैस बन गई है, तो उस स्थिति में आपको मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड दिया जाता है, जिससे आपकी पेट की जो अम्लीयता है वो दूर हो जाती है। इनो भी पिलाया जाता है। इनो जो होता है बेसिकली उसमें सोडियम कार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट होता है।
और उसके साथ ही सिट्रिक acid होता है इनो में। और इनो भी क्या करता है, इनो भी क्या होता है, एक एंटा acid होता है, आपके पेट की अम्लीयता को दूर करने का वो काम करता है। कोई पदार्थ अम्लीय है अथवा क्षारीय है, इसका परीक्षण करने के लिए विशेष प्रकार के पदार्थों का उपयोग किया जाता है। ये पदार्थ सूचक कहलाते हैं। जैसे सूचकों को जब अम्लीय तथा क्षारीय पदार्थ युक्त विलयन में मिलाया जाता है तो उनका रंग बदल जाता है। जैसे हल्दी हो गया, कभी आपके सफेद कमीज पर, सफेद कपड़े पर कभी हल्दी के दाग लग जाएं और उसको आप साबुन से जब आप धुलते हैं, वॉशिंग पाउडर से जब आप धुलते हैं, साबुन से धुलते हैं, साबुन कैसा होता है, साबुन एक क्षार है और जैसे आप साबुन से धुलते हैं तो वो हल्दी का पीला रंग कैसा हो जाता है, लाल कलर का हो जाता है, राइट। उसी तरीके से गुड़हल की पंखुड़ियाँ हो गई हैं, ये सभी प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले सूचक हैं जिनसे हम ये पता कर सकते हैं कि कोई पदार्थ अम्लीय है या क्षारीय है, राइट। हमने आपको लिटमस के बारे में बताया था। लिटमस ये सामान्य रूप से उपयोग किए जाने वाला एक प्राकृतिक सूचक है। नीला लिटमस में अगर आप अम्ल मिलाते हैं तो लाल हो जाता है, वहीं लाल लिटमस में अगर आप क्षार मिलाते हैं तो कैसा हो जाता है, उसका रंग नीला हो जाता है। तो सबसे सामान्य रूप से उपयोग किया जाने वाला जो प्राकृतिक सूचक है किसी पदार्थ को पता करने में, वो अम्लीय है या क्षारीय है, तो वो लिटमस का यूज करते हैं, राइट। लिटमस को लाइकोनो से निष्कर्षित किया जाता है। लिटमस को जब अम्लीय विलयन में मिलाया जाता है तो यह लाल हो जाता है और क्षारीय विलयन में मिलाया जाता है तो यह नीला हो जाता है। It's very important statement, ये तो आपको भूलना ही नहीं है। सामान्यतः यह लाल और नीले लिटमस पेपर के रूप में उपलब्ध होता है। ऐसे विलयन जो लाल अथवा नीले लिटमस पत्र के रंग को परिवर्तित नहीं करते हैं वे उदासीन विलयन कहलाते हैं। ऐसे पदार्थ ना तो अम्लीय होते हैं ना ही क्षारीय होते हैं। यानी नीला लिटमस है, अगर वो लाल हो जा रहा है यानी उसमें अम्ल मिलाया गया है, और अगर लाल लिटमस है नीला हो जा रहा है तो यानी उसमें क्षार मिलाया गया है। लेकिन जब आप कोई पदार्थ मिलाते हैं और ये रंग जो लिटमस का है नीला और लाल, ये चेंज नहीं होता है, इसका मतलब है कि वो पदार्थ ना तो अम्लीय है ना ही क्षारीय है, बल्कि वो कैसा है, वो उदासीन विलयन है, राइट, वो उदासीन विलयन है। गुड़हल के पुष्प का सूचक अम्लीय विलयनों को गहरा गुलाबी यानी जिसको हम मैजेंटा कलर कहते हैं और क्षारीय विलयनों को हरा कर देता है। अब नीचे हमने एक पूरा ग्राफ बना दिया है अम्ल क्षार सूचक के संबंध में, ताकि चीजें एक ही जगह आपको मिल जाएं, रिवीजन करने में आसानी हो। जैसे नीला लिटमस क्या करता है, नीला लिटमस क्या करता है कि अम्ल के साथ रिएक्ट करके ये लाल हो जाता है, वहीं लाल लिटमस क्या हो जाता है, क्षार के साथ रिएक्ट करके ये नीला हो जाता है। हल्दी, हल्दी देखते हैं तो हल्दी अम्ल में जो है कोई परिवर्तन देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन जैसे ही इसमें अगर आप क्षार मिलाएंगे तो हल्दी का जो रंग होता है वो लाल रंग में बदल जाता है, जैसे अभी हमने साबुन वाला एग्जाम्पल आपको बताया था। मिथाइल ऑरेंज में क्या होता है, मिथाइल ऑरेंज में अगर आप अम्ल के साथ इस, इसकी क्रिया कराएंगे तो मिथाइल ऑरेंज लाल रंग में बदल जाता है, वहीं क्षार अगर आप मिथाइल ऑरेंज में मिला देंगे तो ये पीले रंग में बदल जाता है। फिनोफ्थेलिन एक ये रंगहीन पदार्थ होता है, फिनोफ्थेलिन एक रंगहीन पदार्थ होता है। अम्ल मिलाएंगे तो इसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा, लेकिन जैसे ही इसमें अगर कोई क्षारीय पदार्थ मिला देंगे तो वो गुलाबी रंग में बदल जाता है, वो गुलाबी रंग में बदल जाता है। तो फिनोफ्थेलिन का याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जाता है कि फिनोप्थेलिन में अम्ल मिलाने पर क्या होगा तो कोई परिवर्तन नहीं होगा, क्षार मिलाने पर इसका रंग गुलाबी हो जाएगा। मिथाइल ऑरेंज में अम्ल मिलाएँगे तो लाल रंग में बदल जाएगा और क्षार मिलाएँगे तो पीले रंग में बदल जाएगा। हल्दी में अम्ल मिलाएँगे तो कोई परिवर्तन नहीं होगा, लेकिन अगर इसमें कोई क्षार मिला देंगे तो हल्दी का रंग लाल हो जाता है। लाल लिटमस में अगर आप अम्ल मिलाएँगे तो कोई परिवर्तन नहीं होगा, लेकिन क्षार मिलाएँगे तो लाल लिटमस नीला हो जाएगा। उसी तरीके से अगर नीला लिटमस पेपर है तो इसमें अगर अम्ल मिलाएँगे तो लाल रंग का हो जाएगा नीला, और क्षार मिलाएँगे तो कोई परिवर्तन नहीं होगा, राइट। किसी अम्ल और किसी क्षारक के बीच होने वाली अभिक्रिया उदासीनीकरण कहलाती है। इस प्रक्रम में ऊष्मा के निर्मुक्त होने के साथ साथ लवण और जल निर्मित होते हैं। तो यहाँ पर जो स्टेटमेंट लिखी हुई है ये इंपॉर्टेंट है कि कोई अम्ल है कोई क्षार है, अगर दोनों के बीच जो आप अभिक्रिया कराएँगे तो वो उदासीनीकरण रिएक्शन होगा। जैसे हमने केमिकल रिएक्शन में इस चीज को बताया भी था, उदासीनीकरण अभिक्रिया में अम्ल और क्षार रिएक्टेंट के रूप में मौजूद होते हैं। अम्ल और क्षार की क्रिया कराने से ही लवण प्राप्त होते हैं और लवण प्राप्त कराने के लिए जो अभिक्रिया होती है उसको हम उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं, राइट। अब इसके यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं, जैसे अगर आपको उदासीन लवण प्राप्त कराना है तो प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार का रिएक्शन कराना होगा। उदासीनी लवण का पीएच मान सात होता है, तो उदासीन लवण कब आपको मिलेगा? जब प्रबल अम्ल के साथ प्रबल क्षार की क्रिया कराएँगे। वहीं अम्लीय लवण कब मिलेगा? जब प्रबल अम्ल के साथ में दुर्बल क्षार। यहाँ पर अपने notes में करेक्शन कर लीजिएगा। अम्लीय लवण में तो लवण होगा तो अम्ल और क्षार दोनों ही होगा, लेकिन जब आपको अम्लीय लवण प्राप्त करना हो तो प्रबल अम्ल के साथ में दुर्बल क्षार को अगर मिला देंगे तो अम्लीय लवण मिल जाएगा। अम्लीय लवण का पीएच मान सात से कम होता है। जब आपको क्षारीय लवण चाहिए होगा तो आपको प्रबल क्षार के साथ में दुर्बल अम्ल मिलाना होगा तो आपको क्षारीय लवण मिल जाएगा। क्षारीय लवण का मतलब क्या होगा? प्रबल क्षार प्लस दुर्बल अम्ल। अम्लीय लवण का मतलब क्या होगा? प्रबल अम्ल प्लस दुर्बल क्षार। और उदासीन लवण का क्या मतलब होगा? प्रबल अम्ल प्लस प्रबल क्षार। तो लवण होगा तो वहां पर अम्ल क्षार की प्रेजेंस तो होगी ही, उदासीन होगा तो दोनों ही प्रबल अम्ल प्रबल क्षार होगा, अम्लीय लवण होगा तो वहां पर आपको प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षार मिलेगा, और क्षारीय लवण होगा तो प्रबल क्षार के साथ में दुर्बल अम्ल होगा, राइट। पीएच का मान सात से अधिक होगा क्षारीय लवण, क्योंकि जानते हैं क्षार वे होते हैं जिनका पीएच मान सात से अधिक होता है, अम्ल वे होते हैं जिनका पीएच मान सात से कम होता है। उदासीन होगा तो पीएच मान सात होगा। NaCl को साधारण नमक कहा जाता है, जिसका आप यूज खाने में करते हैं। NaCl होता है सोडियम क्लोराइड होता है, जिसे हम भोजन में इस्तेमाल करते हैं। NaCl यानी जो सोडियम क्लोराइड जो आपका खाने वाला नमक होता है वो एक उदासीन लवण है, वो एक उदासीन लवण है। और उदासीन लवण है इसका मतलब अभी हमने ऊपर बताया कि इसमें क्या होगा, प्रबल अम्ल होगा और प्रबल क्षार होगा। तो इस चीज को आप याद रखिएगा। क्षार जो होते हैं वो एंटा acid होते हैं, एंटा acid होते हैं यानी इनका उपयोग हम अम्लीयता को दूर करने के लिए करेंगे, अम्लीयता को दूर करने के लिए करेंगे क्षारीय पदार्थों का यूज। उपयोग औसत के रूप में पेट में बने acid यानी जो अम्ल बनता है, जो गैस बनती है उसको कम करने या उसे, उसको बनने से रोकने में हम इसका इस्तेमाल करते हैं। जैसे अभी हमने ऊपर बताया था मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड पेट की अम्लीयता को दूर करने में उसका इस्तेमाल किया जाता है और वही काम इनो भी करता है। इनो भी पेट की जो अम्लीयता होती है उसको दूर करता है। तो एंटा acid होते हैं क्षार, उपयोग औसत के रूप में पेट में बने ज़्यादा acid को कम करने या उसको बनने में रोकने में इनका उपयोग किया जाता है। आयोडीकृत लवण में क्या रहता है तो पोटेशियम आयोडाइड रहता है। ये आपसे पूछा जाता है कि आयोडीकृत लवण में क्या होता है तो पोटेशियम आयोडाइड होता है। यहाँ आपको कंफ्यूजन होती है तो याद रखना है कि आयोडीकृत लवण में रहता है पोटेशियम आयोडाइड, इसको रट लीजिए आप। पीएच मान आपको कहाँ कहाँ देखने को मिल सकता है तो उदासीन लवण उदासीन विलयन में देखने को मिलेगा। शुद्ध जल जो आप पानी पीते हैं उसका भी पीएच मान सात होता है शुद्ध जल का। और वर्षा का पानी एक शुद्ध जल होता है, इसलिए वर्षा के पानी में कभी पूछ लिया जाए कि पीएच क्या होगा तो क्या बताएंगे, सात बताएंगे। सोडा वाटर होता है, सोडा वाटर की जो प्रकृति होती है वो अम्लीय प्रकृति की होती है। सोडा वाटर की प्रकृति कैसी होती है, अम्लीय प्रकृति की होती है, acid नेचर होता है। इनका निर्माण कैसे किया जाता है सोडा वाटर का, तो ये आर्टिफिशियल रूप से सोडा वाटर बनाया जाता है। पानी जो होता है, पानी में अधिक दबाव डालकर इसमें CO2 मिला देते हैं तो बन जाता है आपका सोडा वाटर। सोडा वाटर का जो केमिकल फॉर्मूला होता है वो होता है H two C O three. P H scale के बारे में देख लेते हैं। पीएच स्केल इसकी खोज किसने की थी, तो सोरेनसन ने की थी। सोरेनसन ने पीएच स्केल की खोज की थी। पी का अर्थ क्या होता है, पोटेंशियल या पावर होता है। यानी आप जानते हैं कि अम्ल और क्षार दोनों में ही क्या होता है, हाइड्रोजन की प्रेजेंस होती है, हाइड्रोजन की प्रेजेंस होती है, राइट, हाइड्रोजन की प्रेजेंस होती है। इसलिए कोई पदार्थ अम्लीय है या क्षारीय है तो उस स्थिति में हम उस पदार्थ की हाइड्रोजन पोटेंशियल को देखते हैं और फिर निर्धारित करते हैं पदार्थ अम्लीय है या क्षारीय है। तो जिसका पीएच मान सात से कम होगा वो पदार्थ अम्लीय होगा, जिसका पीएच मान सात से अधिक होगा वो क्षारीय होगा, और जिस पदार्थ का पीएच सात होगा वो बेसिकली उदासीन होता है। पीएच स्केल पर आप जीरो से चौदह अंक निर्धारित करते हैं, जीरो से चौदह अंक निर्धारित करते हैं। चौदह जो होता है वो उदासीन प्रकृति के पदार्थों का पीएच होता है, सात से अधिक क्षारीय और सात से कम लवणीय, राइट, माफ कीजिए सात से कम अम्लीय, सात से कम अम्लीय होंगे, सात से अधिक कैसे होंगे, क्षारीय होंगे, और सात किसका होगा, उदासीन पदार्थों का। शुद्ध जल जिसे हम वर्षा का जल भी मान सकते हैं क्योंकि वर्षा का जल शुद्ध जल होता है, जिसका पीएच मान क्या होता है, सात होता है। ये सारी चीजें हमने ऊपर डिस्कस कर ली हैं। वर्षा का जल शुद्ध होता है किंतु वायुमंडल में धूल कणों के मिलने से उसका पीएच घटकर कितना हो जाता है, 5.5 तक चला जाता है। इसी को अम्लीय वर्षा कहते हैं। तो वर्षा का जो जल होता है बेसिकली वो शुद्ध जल होता है, लेकिन वायुमंडल में आ, कई इसमें धूल कण मिल जाते हैं जिसके कारण उसका जो पीएच मान होता है वो 5.5 आ जाता है। और अम्लीय वर्षा में बेसिकली आपको H N O three एच ओ थ्री और H two S O four, H two S O four. तो वायुमंडल में जब एच ओ थ्री यानी नाइट्रिक ऑक्साइड और सान सल्फ्यूरिक acid जब उस वर्षा में घुल जाता है और उसके बाद जो वर्षा होती है उसको कहते हैं हम लोग अम्लीय वर्षा। तो पीएच घटकर कितना हो जाता है? 5.5 हो जाता है अम्लीय वर्षा में। तो ये चीज़ आपको याद रखना है कि वर्षा का जल शुद्ध होता है किंतु वायुमंडल में धूल कणों के मिलने से उन धूल कणों में बेसिकली जो इंपॉर्टेंट तत्व होता है, एक तो N N N H O three nitric अम्ल और H two S O four यानी सान सल्फ्यूरिक acid, जब ये मिल जाता है उस वर्षा के जल में तो पीएच को घटाकर ये 5.5 तक ले आता है, जिसको हम लोग अम्लीय वर्षा कहते हैं। एच एन ओ थ्री और H two S O four दोनों ही हम जानते हैं, ये प्रबल अम्ल के एग्जाम्पल हैं। कुछ पदार्थों का पीएच मान देख लीजिए जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे नींबू का पीएच मान 2.2 होता है, सिरके का जो पीएच मान होता है, सिरके को हम विनेगर भी कहते हैं, तो इसका पीएच होता है 2.4, शराब का 2.8, टमाटर का 4 होता है, बियर का 5 होता है, कॉफ़ी अम्लीय होती है 5.5 होता है, लार आप लार का जो पीएच मान होता है 6.5 से 7.5 होता है, 6.5 से 7.5 होता है। मानव रक्त का पीएच मान होता है 7.4 और दूध का होता है 6.4, यानी दूध भी कैसा है, अम्लीय होता है। समुद्री जल का पीएच मान होता है 7.5 से 8.4, यानी जो समुद्री जल होता है वो कैसा होता है, वो क्षारीय होगा। इस चीज़ को याद रखना। प्रश्न यहाँ से पूछा जाता है, क्रम लगाने के लिए पूछा जा सकता है कि अम्लीयता से क्षारीयता की तरफ क्रम लगाइए, या फिर पूछा जा सकता है क्षारीयता से अम्लीयता की तरफ क्रम लगाइए। तो सात से जितना कम पीएच मान होगा उतना ज़्यादा अम्लीय होगा और सात से जितना अधिक पीएच होगा वो उतना ही अधिक क्षारीय होगा। लार के बारे में यहाँ एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है कि लार जो है वो बहुत कम अम्लीय होता है और बहुत कम क्षारीय भी होता है, यानी ये लाइटली अम्लीय और लाइटली क्षारीय होता है। ये आपके आहार की प्रकृति पर चेंजेबल होता रहता है। लार जो होता है, आप अगर ज़्यादा अम्लीय पदार्थों को खा लेंगे तो अम्लीय प्रकृति का हो जाएगा, और अगर आप ज़्यादा क्षारीय पदार्थ खाएंगे तो जो पीएच है वो बढ़कर जो है वो क्षारीयता की तरफ आ जाएगा। तो इस कंडीशन में डॉक्टर सलाह भी देता है कि आपकी जो लार की प्रकृति है उसको संतुलित बनाए रखना चाहिए, और उसके लिए आपको ना तो बहुत अम्लीय पदार्थ ना तो आपको बहुत ही क्षारीय पदार्थों को खाना चाहिए। तो लार का पीएच मान कितना होता है, 6.5 से 7.5 के बीच में, राइट। तो इतनी बातें आपको याद रखना है। सटीक पीएच को मापने के लिए एक संकेतक के रूप में हम यूनिवर्सल इंडिकेटर का यूज करते हैं, इस चीज़ को भी याद रखना। पीएच जो है वो विपरीत होता है हाइड्रोजन आयन के, यानी हाइड्रोजन आयन हाइड्रोजन आयन जितना बढ़ेगा, हाइड्रोजन आयन जितना बढ़ेगा उसका पीएच जो है उतना ही कम होगा। इसलिए हमने अम्लीयता में देखा भी था कि अम्लीय पदार्थ वे पदार्थ होते हैं जो हाइड्रोजन आयन प्रदान करते हैं, और जितना ज़्यादा हाइड्रोजन आयन कोई पदार्थ प्रदान करेगा पीएच मान उसका उतना ही कम होगा, यानी वो उतना ही अम्लीय होगा। और इसके अपोजिट जो OH होता है, जो हाइड्रोक्साइड होता है, जो हाइड्रोक्साइड होता है उसमें क्या होता है, जितना अधिक हाइड्रोक्साइड कोई पदार्थ प्रदान करेगा वो उतना ही अधिक क्षारीय होगा, राइट। तो अम्लीय पदार्थ वे पदार्थ होंगे जो हाइड्रोजन आयन प्रदान करते हैं, और क्षारीय पदार्थ वे होते हैं जो हाइड्रोक्सी आयन प्रदान करते हैं।
बफर सॉल्यूशन, बफर विलयन क्या होता है? तो ऐसा विलयन जिसका पीएच बदलता नहीं है, बफर विलयन कहलाता है। ऐसा विलयन जिसका पीएच क्या होता है? सात रहता है, यानी उदासीन रहता है। तो बफर विलयन कभी आपसे पूछ लिया जाए तो बफर विलयन का पीएच कितना होता है? पीएच सात होता है, यानी वो उदासीन होता है। इस चीज को भी आपको याद रखना है। लवणों के बारे में अब हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा और डिटेल में देखेंगे। लवण का निर्माण अम्ल और क्षार की क्रिया से होता है। इस क्रिया को उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। हमने पीछे इस चीज को डिस्कस कर लिया है। इसके फलस्वरूप लवण तथा जल बनते हैं। अब नीचे एक रिएक्शन दी गई है, ये हो गया आपका प्रबल अम्ल, ये हो गया प्रबल क्षार, और दोनों की क्रिया कराने से क्या बना? लवण बन गया और जल जो है रिलीज हो गया, जल आपको प्राप्त हो जाता है। तो H C L N A O H यानी हाइड्रोजन क्लोरिक acid और एन ए ओ एच यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये दोनों ही प्रबल अम्ल प्रबल क्षार के एग्जाम्पल हैं। आपको मिला क्या? आपको मिला है एन ए सी एल यानी लवण मिला है। और ये जो एन ए सी एल है ये कैसा है? ये साधारण नमक है जिसको आप भोजन में खाने के रूप में इस्तेमाल करते हैं। इसका पीएच क्या होगा? इसका पीएच सात होगा, यानी एक उदासीन लवण है NaCl। तो ये आपको याद रखना है। लवण किससे मिलता है? तो लवण अम्ल और क्षार की क्रिया से प्राप्त होता है, राइट। सामान्य लवण कैसे होते हैं? तो इस प्रकार के लवण में विस्थापित हाइड्रोजन उपस्थित नहीं रहता है। इसमें ना अम्लीय गुण होता है ना ही क्षारीय गुण होता है। जैसे N A two S O four, N A C L और सी यू एस ओ फोर यानी कॉपर सल्फेट या सोडियम क्लोराइड, ये सभी सामान्य लवण हैं और इन्हीं सामान्य लवण को हम लोग उदासीन लवण भी कहते हैं। उदासीन लवण कहते हैं जिनका पीएच क्या होता है? सात होता है, यानी ना ही ये क्षारीय होते हैं ना ही ये अम्लीय गुण के होते हैं। और इस प्रकार के लवण में विस्थापित हाइड्रोजन उपस्थित नहीं होता है। जब हाइड्रोजन उपस्थित नहीं होगा तो ना तो वो अम्लीय होगा ना ही क्षारीय होगा, क्योंकि अम्लीय और जो क्षारीय पदार्थ होते हैं उनमें हाइड्रोजन क्या होता है वो उपस्थित रहता है। अम्लीय लवण के बारे में हमने पीछे ही इसके बारे में बताया है कि इस प्रकार के लवण में हाइड्रोजन उपस्थित रहता है और क्षारीय जब आप लवण देखेंगे तो उसमें भी आपको हाइड्रोजन की प्रेजेंस मिलेंगी, लेकिन हाइड्रोजन जो होता है वो हाइड्रोक्सी आयन के रूप में यहाँ पर प्रेजेंट होता है ऑक्सीजन के साथ में। तो अम्लीय लवण क्या होते हैं? अम्लीय लवण इस प्रकार के लवण में हाइड्रोजन उपस्थित होता है, जिसके कारण इसमें अम्लीय गुण देखा जाता है, जैसे N A O S C O three यानी सोडियम बाइकार्बोनेट। वहीं जो क्षारीय लवण होता है इस प्रकार के लवण में हाइड्रोक्सी उपस्थित होता है, हाइड्रोक्सी आयन यानी ओ एच उपस्थित होगा, हाइड्रोक्साइड, और जिस कारण इसमें आपको क्षारीय गुण देखने को मिलेगा, जैसे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड हो गया। अब यहाँ पर कुछ आपको प्रमुख लवण दिए गए हैं जो आपके एग्जाम में लगातार पूछे जाते हैं। जैसे एक प्रमुख लवण है आपका सोडियम बाइकार्बोनेट, जिसका केमिकल फॉर्मूला होता है N A H C O three sodium bicarbonate. और इसका अगर आप देखेंगे साधारण नाम तो इसको हम बेकिंग पाउडर या खाने के सोडे के रूप में जानते हैं। तो खाने का सोडा या बेकिंग सोडा कभी आप घर में अगर आप खाना बनाते होंगे तो आपको पता होगा, अगर नहीं पता है तो मम्मी जी से पूछिए, जब आप वो कभी फलकी वगैरह बनाती हैं या वड़ा बनाती हैं, दही वड़े, तो उनमें थोड़ा सा बनाने के लिए सोडा यूज करते हैं ताकि जो आपके वड़े हैं, दही वड़े जो बनाए जाते हैं वो क्या है, वो फूल जाए और थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए, राइट। वहीं सोडियम कार्बोनेट होता है जिसका केमिकल फॉर्मूला होता है N A two C O three.
Into ten H two O, right. और ये जो सोडियम कार्बोनेट होता है ये कास्टिक सोडा है जिसको धोने का सोडा कहते हैं, और इस, और इसका उपयोग हम साबुन बनाने में करते हैं, राइट। तो याद रखिएगा सोडियम बाइकार्बोनेट और सोडियम कार्बोनेट में कंफ्यूज मत होइएगा। सोडियम बाइकार्बोनेट ये बेकिंग सोडा या खाने का सोडा होता है, और सोडियम कार्बोनेट ये कास्टिक सोडा या फिर धोने का सोडा यानी धावन सोडा होता है। सोडियम बाइकार्बोनेट का फॉर्मूला होता है N A, N A H C O three, sodium bicarbonate, और सोडियम कार्बोनेट का फॉर्मूला होता है N A two C O three. Potassium nitrate का उपयोग आप गन पाउडर में करते हैं, ये भी एक लवण है। कॉपर सल्फेट जो कि एक लवण है, C U S O four into five H two O, इसका केमिकल फॉर्मूला होता है। नीला थोथा भी इसको कहते हैं। ये आपके एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है कि नीला थोथा किसे कहते हैं, तो कॉपर सल्फेट को। कॉपर सल्फेट को और किस नाम से जानते हैं, नीला थोथा के नाम से। एक होता है सोडियम थाई सल्फेट, सोडियम थायोसल्फेट, जिसको हम हाइपो कहते हैं। It's very important fact. Copper sulphate नीला थोथा होता है और सोडियम थायोसल्फेट इसको हम हाइपो कहते हैं। इसका उपयोग एंटी क्लोरो के रूप में यूज करते हैं। क्लोरीन के निष्कर्षण में आप सोडियम थायोसल्फेट का यूज करेंगे। फोटोग्राफी प्लेट में इसका यूज किया जाता है और सोने और चांदी के निष्कर्षण में भी सोडियम थायोसल्फाइड का यूज करते हैं, जिसका अन्य नाम क्या है, हाइपो। It's very important, ये आपके एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। मैग्नीशियम सल्फेट को हम एप्सम सल्फेट कहते हैं। वहीं जो फिटकरी होती है ये भी एक प्रकार का लवण ही है जिसको हम लोग पोटास एलम भी कहते हैं। फार्मूला होता है फिटकरी का K two S O four L two S O four का whole thrice into twenty four H two O, right. तो ये सभी कुछ प्रमुख लवण थे, याद रखिएगा, आपके एग्जाम में ये पूछे जाते हैं। तो इस तरीके से हमने acid, base और साल्ट के बारे में डिटेल में देखा है। अब आप इस क्लास को पढ़ने के बाद में पीवाईक्यू लगाइए, प्रैक्टिस कीजिए, देखेंगे आप सभी प्रश्नों को सही करने की स्थिति में होंगे। बस आपको इस क्लास को अच्छे से देखना है और जो आपको हमारे टेलीग्राम के पेड ग्रुप पर जो notes प्रोवाइड किए जाते हैं उनका आपको मल्टीपल रिवीजन करना है। क्लास में कुछ एडिशनल चीज़ें बताई गई हैं तो उनको आपको अपने notes में ऐड ऑन कर लेना है, उनको अपने notes में ऐड ऑन कर लेना है। जैसे हमने यहाँ पर कुछ प्राकृतिक अम्ल और उनके स्रोत बताए हैं और दूसरी चीज़ हमने कुछ यहाँ पर प्रमुख लवणों के बारे में बताया है जिनको आपको अपने नोट में क्या करना है, नोट डाउन करना है, राइट। चलिए मिलते हैं अगली क्लास में, जब तक आप लोग पढ़िए अच्छे से, जहाँ है अपना ख्याल रखें और अच्छे से पढ़ाई करते रहें बिना किसी डिस्ट्रैक्शन के, राइट, बिना किसी डिस्ट्रैक्शन के पढ़ाई कीजिए। सत्तर bpsc के लिए हमारा संकल्प बैच है जहाँ पर हम जो क्लासेज हैं वो सभी यूट्यूब पर प्रोवाइड करते हैं, उनकी pdf आपको अपने पेड ग्रुप में प्रोवाइड कर दें जिसकी फीस केवल फोर नाइन्टी नाइन है। Six three zero six four seven three eight double zero हमारा नंबर है।